तो आज टोड़े वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हाव टू फार्म है क्वीज बाइ यूजिंग गूगल फार्म आज हम इस बात को सीखने के लिए जा रहे हैं देखिए ये क्वीज आपको दिखाई दे रही है इस क्वीज में सबसे उपर आपको ये थीम है प्रिव्यू है सेटिंग है सेंड है और ये तीन डॉट दिखाई दे रहे हैं असलमें सेटिफाइं को अटेश करना ये सेटिफाइं एक एड़ान है इड़ान पहले आपको डाउनलोड करके इस्टाल करना होता है उसके लिए आपको ये जो तीन डॉट दिखाई दे रही है इस पर क्लिक करना होगा इस पर جब आप क्लिक करेंगे तो नीचे देखिए आप add-on का एक symbol बन के आ गया इस add-on पे हम click करेंगे तो यह add-on पे click करने के बाद एक बड़ी सी window आपके सामने खुलेगी यह देखिए और इसमें उपर search app करके खुलेगा यह देखिए search app इस search app पे हम click करके type कर देंगे certify और enter कर देंगे यह देखिए नीचे certify लिखके आगया इस पर click कर दीजिए यह certify की का icon बन के आगया इस पर click कर दीजिए यह certify forms add-on लिखके आगया है और यह install का बटन है यह install कर दीजिए आप install के बाद continue कर दीजिए continue करने के बाद google chrome में एक और window बन के आएगी जिसमें वो यह पूछेगा कि आप किस account से sign in करना चाहते हैं तो मैं जो अपना gmail account खोले हुए हूँ उसी से sign in करना चाहता हूँ तो मैं इसको click कर दूँगा click करने के बाद बिल्कुल नीचे आएंगे आप तो allow आएगा इस पर आप allow करते हैं आप तो प्रेस अलाओ नौ दिस सर्टिफाइम इस गोइंग तो इस पर्टिकुलर जीमेल एंड फॉर दिस पर्टिकुलर इस पर्टिकुलर क्वीज अब यह जो विंडू बन के आई थी इस विंडू को आप क्रॉस कर दीजिए क्रॉस करने के बाद आप देखेंगे कि यह उपर जहां थीम से पहले कुछ नहीं था यह देखिए एक arrow जैसा बनके आ गया है जिसको हम add-ons कहते हैं यह add-ons पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यह add-on बताता है कि यह certifyme का add-on है देखिए certifyme लिक करके तो अब आप certifyme पर क्लिक करेंगे तो यह खोलेगा show certifyme controls और नीचे बहुत सारे options आप show certifyme control पर क्लिक कर दीजिए click on show certifyme controls and you will find a window here यह देखिए certifyme की window एक बनके आ गई है क्विज में certifyme को attach करने के लिए आप इसको अब confirm कर दीजिए confirm करने के बाद आप देखेंगे कि certifyme पर बहुत सारी चीजें आ जाएंगी यह देखिए सबसे पहले आया status यानि certification is off इसको आप turn on कर दीजिए आपने इसको turn on कर दिया यह turn on हो रहा है एक second आपको wait करना पड़ेगा यह certification is on यह record को छोड़ दीजिए आप passing marks आपने कितने marks पर आपने 50% पर आपने इस certificate को भेजना स्विकार किया है that means that the candidate who will play the quiz he or she will get the certificate if he or she is passed with 50% marks अगर 50% marks उसके आएंगे तो उस पर यह certifying अपने आप certificate भेज़ देगा नीचे certificate के बहुत सारे template पड़े हुए हैं इन template पर आप click करेंगे तो यह बहुत सारे frame आपको दिखाएगा आप black frame, brown frame, golden frame को इसा भी frame आप चुन सकते हैं और आप चाहें तो इसका preview भी देख सकते हैं और चाहें तो आप नीचे use a custom template में अपना एक certificate बना सकते हैं और उस certificate को बना करके इस को इस से attach कर सकते हैं फिलाल जो इसका golden पड़ा हुआ है हम इस golden को ही select करते हैं और यह देखे 99 emails remaining यानि certified एक दिन में 100 लोगों को email भेजता है यह 100 certificate नहीं भेजता है यह 100 email भेजता है यानि कि 50% के साथ में जो pass होने वाले 100 लोग होंगे ऐसे 100 लोगों को यह certificate आटोमेटिक भेज देगा अब यह certificate आपका attach हो चुका है अब हम लोग इस quiz को खेलना शुरू करेंगे जब आप इस quiz को खेलना शुरू करेंगे तो आप इस quiz में जाएंगे quiz में आपको मालूम है आपने अपना email address बर दिया और यह certificate इस पिकार से इसमें attach हो गया है certificate जब इसमें attach हो गया है अब आप इसको फिर से भेज सकते हैं मालीजे आपने यह send किया यह कल भी मैंने बताया था आज मैं फिर बता देता हूं को send करेंगे तो आपके पास link आएगा link को shorten कर लेंगे shorten link को copy कर लेंगे copy करके email पर जाएंगे अपने जो email जिस email पर आप इस सारा काम कर रहे हैं उस email पर जब आप पहुंचेंगे उसी Gmail पर जिस Gmail पर आपने एक quiz बनाई है और यहाँ compose कर देंगे इस Gmail पर जब आप जाएंगे तो आप यह भी देखेंगे कि जब आपने certificate on किया तो यह देखिए ऊपर एक email आ गया है कि certification is now turned on for your exam जैनी कि अब आप मैं अपने ही email पर इसको भेज लेता हूँ subject link others quiz और यह मैं link को copy कर देता हूँ और इस email पर भेज देता हूँ जैसे आप भेजेंगे यह आपके email पर link आ गया है आप whatsapp पर भी बैस सकते हैं कहीं भी बैस सकते हैं इसको आपने खोल लिया खोलने के बाद आपने is link पर किलिक किया Link पर क्लिक करते ही एक फूल जाएगी यहां पर सबसे पहले आपको अपना email डालना होगा इमेल डालने के बाद आप अपना नाम डाल सकते हैं फुल नाम डालिए इस्टिटूट डाल दिया मुबाइल नमबर नेक्स्ट कर दिया इंडिया, capital of our country, New Delhi, CM of UP, योगी जी, CM of Delhi, अर्विन केज रिवाल, next कर दिया, ये rating आपको इद आपने rating कर दी, आपने submit कर दिया, submit करके आप view score भी देख सकते हैं, view score में आपका score ये देखे, total 4 बटे 4, यानि 4 में से 4 point आपको मिल गए, अब आपको देखना ये है, कि जो आपने quiz खेली है, इस quiz खेलने पर आपको आपका certificate तुरंथ email पर आता है, अथवा नहीं आता है, ये चीज़ आपको देखनी है, quiz हमने कर ली है, quiz में हम pass हो गए है, और pass होने के बाद हमको ये देखना है, कि हमारे पास ये देखे, your certificate is here, ये आपका certificate आ गया, अब ये certificate को आप गौर से देखे हैं, ये आपने जो template था उसको इस्तेमाल किया है, ये certificate पूरा attached हो गया, तो हम मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको ये पूरी बात आपको समझ में आ गई होगी, और इसको आने के पीछे, इसमें क्या क्या करना होता है, ये भी आपको पता लगया होगा, कि आप इस quiz में ज जाते हैं, quiz में जाने के बाद, आप पहले my drive खुलते हैं, उसमें आप quiz में जाते हैं, और quiz में जा करके आप certified को install करके attach करते हैं, आप बार बार वीडियो rewind करके देख सकते हैं, और ये देखिए, यहाँ पर certified का email ID on है, मैं क्या करता हूँ इसको, अगर मैं इसको खोलता हू और इसी show certified control से सारा काम होता है, आप अगर चाहें, तो आप इस certified को आप uninstall भी कर सकते हैं, अगर आपको इसमें दोबारा लगाना है, तो आपको इसको you have to install it again and again, ताकि ये आप install कर सके हैं, अगर आपको इसको uninstall करना है, तो आप फिर इसी से जाएंगे, फिर आप add on में ज कि वही वाली विंडो खुलेगी, जिसमें आप certified को लीजिए, आप certified फुल गया, certified install है, इस पर आप click कर दीजिए, click करने के बाद uninstall का message आएगा, आप इसको uninstall कर दीजिए और आप इसको uninstall कर सकते हैं, जब आप इसको uninstall कर सकते हैं, जब आप इसको uninstall करेंगे, तो आप दे what I have said how to attach certifying so you mean a gap of Puri Vassamish Mary Yogi thank you so much